ना समोसा, ना कचौरी, ना ब्रेड रोल। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी से और आलू से बनने वाला ये खस्ता वाला nashta एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। दोस्तों, ये बनाने में इतना ज़्यादा आसान है कि आप एक बारी में बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसको बना सकेंगे। तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिए, ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और मेरा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। इसके लिए मैंने इस तरीके से छः से सात आलू उबाल लिए हैं बहुत अच्छे तरीके से और इतना उबाला है कि देखिए कितने आसानी से ये मैश हो जाएँ। तो यहाँ पे हम चाकू की या फिर इस तरीके से चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। दोस्तों, इस आलूओं को मैश करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने मैश कर लिए हैं सारे ही आलू। इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं, जैसे लाल मिर्च, नमक, थोड़ा सा गरम मसाला मैंने लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है दोस्तों। यहाँ पे एक हरी मिर्च डाली है और एक कप मैंने डाला है प्याज। तो बस यहाँ पे हम इन सब चीज़ों को ऐड कर देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे पाव भाजी मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये बिल्कुल क्विक रेसिपी है, इसमें आलू को छोंकने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ऐसे ही आप इसको बना सकते हैं और यकीन मानिए ये ना आलू ऐसे ही बहुत अच्छे लगते हैं। तो इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे हाथों में लगा लेते हैं थोड़ा सा तेल और उसके बाद यहाँ पे इसके छोटे छोटे गोले बना के रख लेते हैं। ये गोले ज़्यादा बड़े भी ना हो और ज़्यादा छोटे भी ना हो, आप अपने हिसाब से इनके गोले बना लीजिए। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे गोले बना लिए हैं और इतनी क्वांटिटी में बीस गोले बने हैं, यानी कि ये बीस बनने चाहिए। तो बीस क्वांटिटी के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कटोरी सूजी का और ये सूजी ना बारीक वाली सूजी है मतलब बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है और उसी कटोरी से नाप के मैंने ढाई कप पानी लिया है। तो यहाँ एक हो गया, दो हो गया और ये हो गया हमारा ढाई कप। तो बस यहाँ पे उतना ही आपको लेना है, मेजरमेंट का ज़रूर ध्यान रखें, वरना ना अच्छा नहीं बनेगा, कभी ढीला हो जाएगा आटा या बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड कर लिया है दोस्तों, आधी छोटी चम्मच डाल लीजिए और इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। गैस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, आप पहले इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लें और सूजी ना हल्की हल्की सी फूलने लग जाएगी। तो यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं मेरे को चलाते हुए और ये सूजी ना काफ़ी हद तक फूल गई है। अब हम गैस ऑन कर लेते हैं और बस इसको हम पकाना शुरू करते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से आपको चलाते जाना है दोस्तों और मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे और यहाँ पे इस तरीके से चलाते जाएंगे तो कुछ डंठल जैसे बनते चले जाएंगे, कोई बात नहीं है। और इसको इस तरीके से आपको बस चलाते जाना है और एक आटे की जैसे कंसिस्टेंसी बन जाएगी, जैसे आटा होता है मतलब हलवा जैसे हो जाता है वैसा बन जाएगा। तो ये लीजिए यहाँ पे ये हलवा जैसा तैयार हो गया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे, इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए तीन से चार मिनट तक हम इसको छोड़ देते हैं, थोड़ा ठंडा हो जाए। और जब हल्का सा ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए कितने अच्छे से निकल गया है ये, एकदम आटे जैसी कंसिस्टेंसी हो जाती है दोस्तों इसकी।
तो बस यहाँ पे इसको हम अच्छे से निकाल लेते हैं और यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डाल लेते हैं। इससे क्या होगा ना कि जब आप हम इसको मांडेंगे, इसको डो बनाएँगे, एक स्मूथ डो बनना चाहिए तो उसमें ऑयल जो है हेल्प करेगा, एकदम स्मूथ डो बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ लीजिए मैंने ऑयल डाल दिया है और इसको मैंने गूंदना शुरू कर दिया है। दोस्तों ये डो बहुत ज़्यादा स्मूथ बन जाता है जब आप मेरे तरीके से करेंगे। बिल्कुल वही मेजरमेंट लीजिए पानी का और सूजी का, तो बिल्कुल स्मूथ डो बन के तैयार हो जाएगा। तो ये लीजिए यहाँ पे एक मिनट भी नहीं लगा मुझे और ये स्मूथ डो बन के तैयार हो गया। अब हम एक पेड़ा काट लेते हैं यहाँ पे ऐसे, इसके ना आपको बीस हिस्से कर लेने हैं इस पेड़े के, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक पेड़ा ले लेना है और इस तरीके से कटोरी बना लेनी है। बहुत आसानी से बन जाता है, जैसे देख रहे हैं ना आप, ये बिल्कुल आसानी से बन जाता है। मैंने कट्स भी नहीं लिए हैं इसीलिए, ताकि आपको एक ही बार में बढ़िया सा आपको दिखाई दे कि आप कितना स्मूथ आटा बन चुका है। तो बस यहाँ पे मैंने इसको फिलिंग को डाल दिया है और इसको रोल रोल कर लेते हैं। जितने थोड़े थोड़े से जॉइंट्स होंगे ना वो आप इस तरीके से जॉइंट कर दीजिए और इसको गोल गोल घुमा लीजिए। तो बस यहाँ पे इस तरीके से एक गोला बन के तैयार हो गया। ये हमारा पहला है और बस इसी तरीके से बाकी के भी बना लीजिए। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे बीस के बीस गोले बना के तैयार कर लिए हैं, जो दिखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। और आगे की तैयारी शुरू करते हैं। चाहें तो आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं या मेरी तरह एकदम से इसको फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पे तेज़ आंच पे इसको फ्राई कर लीजिए और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कीजिए दोस्तों। तो बस इस तरीके से आपको ऑयल में एक के बाद एक डालते जाना है। और अच्छी बात यह है दोस्तों यहाँ पे कि मैं एक ही बार में दस से बारह जो है आराम से फ्राई कर सकती हूँ। ये आपस में चिपकते भी नहीं हैं, जैसे समोसा कचौरी या कुछ भी तलो ना तो वो चिपकते हैं, ये नहीं चिपकते हैं और इनकी शेप भी नहीं बिगड़ती है। और ये लीजिए हमारे बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गए ये सूजी और आलू का नाश्ता एकदम तैयार हो गया। इसको मैंने चटनी के साथ या सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, मैंने यहाँ सॉस के साथ सर्व किया है। तो ये लीजिए हमारे बढ़िया से सूजी का नाश्ता हो गया रेडी। और ये देखिए बाहर से कितना खस्ता लग रहा है बढ़िया सा, और अंदर से एकदम बढ़िया वाला आलू का फिलिंग। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.